अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है आप सबका? I hope कि आप सब बिल्कुल ठीक होंगे, खैर खैरियत से होंगे और मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, मैंने इंस्टा पे ना एक पोस्ट की थी तो उसमें मैंने होमेजिंग एक साइट है, वहाँ से जो है मैंने काफ़ी सारी जो है शॉपिंग की थी। लाइक किचन के जो कुछ होते हैं ना गैजेट्स वगैरह जो होते हैं या फिर किचन में जो काम आने वाली कुछ चीज़ें होती हैं वो मैंने मंगवाई थी, ठीक है। तो उसमें से कुछ चीज़ें जो थी उसकी मैंने पिक्चर भी थी इंस्टा पे, तो मुझसे फिर मेरी सिस्टर्स ने पूछा कि आप जो जिनके चैनल्स हैं उस तरह भी उन्होंने भी पूछा कि आपकी जो है जो आपने चीज़ें मंगवाई हैं आप इसका रिव्यू ज़रूर देना। तो मैं आपको इसका रिव्यू देना चाहती हूँ और साथ में मैं आपको यूज़ करके भी बताऊँगी कि मैं इसको काफ़ी मतलब पहले से यूज़ कर रही हूँ और फिर मैं आपको बताऊँगी कि इसका क्या फ़ायदा है। आगे मैं आपको वीडियो में बताती हूँ, ठीक है। ये उनमें से एक चीज़ जो थी ना ये थी, इसका रिव्यू मुझसे पूछ रहे थे सारे, ठीक है। इसमें जो है ना ये होमेजिंग से मैंने मंगवाया और थ्री का सेट है। एक्चुअली इसमें जो है ना एक जो मैं आपको खोल के बताती हूँ, एक मिनट। अच्छा ये है, ठीक है। एक ये वाला है ब्रश, इसमें इसको मैंने काफ़ी मतलब यूज़ कर लिया है इसलिए आपको ऐसे नज़र आ रहा है। और इसके ऊपर जो ये होते हैं ना, इसके जो ब्रिसल्स होते हैं ना, ये आ, मतलब ये वायर है, ठीक है, ये वो नहीं है जैसे आ, जैसे अब ये जो ब्रश है ना ये नॉर्मल ब्रश है। इसमें एक जो ब्रश होता है ना वो नॉर्मल ब्रश के जैसे ब्रिसल्स होते हैं वैसा है, लेकिन ये जो दो है ना वो बाकी ऐसे नहीं है। ये दो जो हैं ये वायर वाले हैं। इसको मैंने यूज़ कर लिया है काफ़ी दफ़ा और इसको मैंने अभी तक यूज़ नहीं किया। ये था थोड़ा सा आ, रस्ट कलर में था और ये थोड़ा गोल्डिश में है, ठीक है। ये वाला ये वायर वाले हैं और यकीन करें इनके ब्रिसल्स इतने अच्छे होते हैं ना कि चूल्हे को बहुत अच्छे तरीके से साफ़ करते हैं, बहुत प्यारा साफ़ करते हैं। और आपके जितने भी हार्ड स्टेन्स होते हैं, जितने भी आपके मतलब वो ब्लैक कलर का वो होता है, अगर हाँ बहुत पुराने हैं तो वो मैं नहीं कह सकती कि उतरेंगे, क्योंकि वो एकदम से जब वीडियोस में ट्रांसफॉर्मेशन बता देते हैं ना ट्रांसफॉर्म करके कि अभी ऐसा था चूल्हा और अभी ऐसा हो गया, तो वो सारा सच नहीं होता I think, क्योंकि हम भी मतलब करते हैं बहुत ज़्यादा रगड़ रगड़ के साफ़ करते हैं, लेकिन इतनी मतलब जल्दी वो होता नहीं है। हाँ ये है कि मैं आपसे ये कह सकती हूँ कि ये आपके अगर आपका आपके चूल्हे पे दूध गिर गया है, आपके चूल्हे पे कुछ और मतलब इस तरह स्टेन्स लग गए, कुछ सालन गिर गया, कुछ हो गया, तो ये इसको बड़ी जल्दी जो है ना आ, मतलब रेज कर देते हैं, साफ़ कर देते हैं उसको स्टेन को। तो आप ये ज़रूर लें। अभी मैं आपको बताती हूँ, इससे मैं जो हूँ ना अपनी deep cleaning चूल्हों की ज़रूर करती हूँ वीक में एक दफ़ा। तो आई मैं आपको बताती हूँ।
तो जी यहाँ पे सबसे पहले मैं ले लेती हूँ ना एक स्टील नॉन जो स्टेनलेस स्टील होती है ना, स्टेनलेस स्टील उसकी देचकी मैं ले लेती हूँ, ठीक है। और उसमें बीच में मैं डाल लेती हूँ थोड़ा सा आ, जो डिश वॉशर होता है वो डाल लेती हूँ, लिक्विड होता है वो डाल लेती हूँ। और ये मैं stove क्लीनर डाल लेती हूँ, किसी भी कंपनी का आप ले लें। थोड़ा सोडा डाल दिया और थोड़ा सा जो है ना विनेगर डाल दिया, ठीक है। इसके बाद जो है बहुत तेज़ गर्म पानी जो होता है ना वो मैं डाल लेती हूँ देचकी में। और इसमें मैं चूल्हे के जो बर्नर्स होते हैं ना, नॉब्स बर्नर्स जो भी आप कह लें, ये जो गोल वाले हिस्से होते हैं, इन पार्ट्स को मैं जो है इसमें डाल लेती हूँ, ठीक है। और फिर यही वाला वायर वाला जो ब्रश है ना इसको मैं यूज़ करती हूँ इनके ऊपर।
इनके जो छोटे छोटे से होल सुराख होते हैं ना, तो उनमें अक्सर गंद फंस जाता है। हम कुछ बनाते हैं तो वो पकाते जाते हैं, कुछ गिरता है जलता है तो उनमें फंस जाता है। अक्सर जो है ना इसके जो सुराख होते हैं वो बंद हो जाते हैं। तो यकीन करें इस वायर ब्रश से इतने अच्छे ही खुल जाते हैं, इतने अच्छे साफ़ हो जाते हैं। तो मैंने साफ़ सुथरा पानी डाला था, आप देख सकते हैं कि वो पानी का कलर कैसा हो गया, क्योंकि ये अब आधे घंटे बाद में इसको दोबारा से जो है ना तकरीबन आपने आधा घंटा इस लिक्विड में छोड़ना होता है और उसके बाद आधे घंटे के बाद आप इसको जो है ना अच्छे से क्लीन करें, अच्छे से ब्रश से। और ये करने के बाद आपके हाथ बहुत शानदार हो जाते हैं <laughs> नेल्स और हाथ तो, लेकिन कोई बात नहीं, हाँ, काम तो करने, ग्लव्स पहन के करें ज़रूर, ठीक है। तो यहाँ पे जो है फिर मैं इसको वाइट ब्रश से ना काफ़ी अच्छे तरीके से जो है मैं इसको जो है क्लीन कर लेती हूँ और काफ़ी इसका गंद निकल आता है। अब ये देखिए काफ़ी मतलब आपको ये जो ब्लैक ब्लैक पार्ट्स नज़र आ रहे हैं ना, फिर मैं इस तरफ आ गई थी और इस तरफ ये जो आपको ब्लैक पार्ट्स छोटे छोटे नज़र आ रहे हैं पार्टिकल्स, ये सारे ना इस ब्रश से साफ़ हुए हैं। जो जो जला हुआ जो सब कुछ था ना इसके अंदर, तो ये इसी से साफ़ होके ना बाहर निकले हैं। ये जो आपको नज़र आ रहा है ना मिड वाला पोर्शन, इसमें से ही निकल के आए हैं बाहर। तो मुझे तो ये ब्रश बहुत अच्छा लगा है, बहुत ज़बरदस्त ब्रश है। मैं इसको पहले भी यूज़ करती थी और अभी मेरा जो पुराना ब्रश है वो ख़राब हो गया था, तो फिर इस वजह से मैंने अब नए मंगवाए हैं। और ये इनकी एक बात ये कि ये नैरो जगहों पे भी जो है ना काफ़ी अंदर जाके ना सफाई कर लेते हैं, क्योंकि ये ख़ुद भी नैरो से होते हैं, पतले से होते हैं, तो ये ना छोटी छोटी जगहों पे भी जाके सफाई मतलब कर लेते हैं, कर सकते हैं हम इनसे, तो ज़रूर मंगवाएं, ठीक है। और बहुत अच्छे से चूल्हे को साफ़ करते हैं, क्योंकि नॉर्मल ब्रश और अगर बाकी सब चीज़ें मतलब हम स्टील वूल वगैरह यूज़ करते हैं ना, तो उससे जो है इतनी आई थिंक मतलब परफेक्शन cleaning नहीं होती, परफेक्ट cleaning नहीं होती, परफेक्शन नहीं आती अगर आप क्लीन भी करते हैं तो। तो इससे ये है कि हाँ काफ़ी होते जाएंगे। अच्छा, बाकी ये जो ब्लैक कलर के स्टेन्स हैं ये तो बहुत पुराने हैं, तो इसका मैं नहीं कह सकती कि उतरते हैं, लेकिन ये है कि हाँ आप हफ्ते में एक दफ़ा इसको क्लीन करें। अब ये देखिए मेरा जो लेफ़्ट साइड वाला है कितना क्लीन हो गया है, क्योंकि इसके ऊपर नए नए सारे जो थे ना स्टेन्स लगे हुए थे, कुछ गिरा हुआ था, कुछ होता रहता है साथ साथ, तो वो सब क्लीन हो गया अंदर से। तो मैं ज़रूर इसको यूज़ करती हूँ और हफ्ते में एक बार जो है ना मैं ऐसी deep cleaning चूल्हों की ज़रूर करती हूँ, नॉब्स की भी, मतलब ऊपर जो बर्नर्स होते हैं उनकी भी, और बाकी जो होते हैं ये वाला पार्ट जो होता है इसको भी मैं ज़रूर करती हूँ। और don't forget the buttons, buttons को हम हमेशा जो है ना भूल जाते हैं, उनको भी ज़रूर क्लीन किया करें। वही लिक्विड लगा के आ, जो stove के लिए होता है लगा के उसको ज़रूर क्लीन किया करें। उनके नीचे भी अक्सर आप देखें ना तो काफ़ी सारा जो है ना गंद जमा हुआ होता है, काफ़ी उसको भी ज़रूरत होती है cleaning की। तो मैंने कहा रमज़ान आ रहा है, रमज़ान से पहले पहले जो है ना इसकी हाँ एक दो दफ़ा deep cleaning हो जाए, क्योंकि एक दो हफ्ते रहते हैं तो अच्छा रहेगा, क्योंकि रमज़ान में ना दिल भी नहीं करता बंदे का, बंदा थका हुआ होता है, तो बस फिर इसीलिए ना दिल भी नहीं करता इतना। तो बस यहाँ पे जब मैंने क्लीन कर लेती हूँ फिर इनको ऑन कर लेती हूँ, क्योंकि अंदर अगर कोई पानी का एक कोई ड्रॉप रह गया या कुछ भी हो गया थोड़ा बहुत, तो वो फिर ना एकदम से सूख जाते हैं और ये बिल्कुल आ, मतलब ऑल अराउंड जो है ना फिर आग लग जाती है, सही हो जाते हैं हर तरफ से जब अंदर से ड्राई हो जाता है। तो थोड़ी देर मैं इनको ऑन छोड़ती हूँ। तो बस इसी तरह मैं इनको क्लीन करती हूँ। जिन्होंने ब्रश मंगवाना है बेफिक्री से मंगवाए, बहुत मज़े का, बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा काम करता है। तो thank you so much, I hope मैं आपको अच्छा लगा होगा। Thank you so much, take care, अल्लाह हाफ़िज़।